दोस्तों, अगर आपका ध्यान भटक रहा है या आप ब्रेक लेने के लिए ललचा रहे हैं या टाल मटोल करने की इच्छा जाग रही है तो बार बार यह दोहराकर खुद को प्रेरित करें कि दोबारा काम पर लौटो, दोबारा काम पर लौटो, दोबारा काम पर लौटो और फिर उस काम को पूर्णता तक पहुँचाने की अपनी कोशिशों को बढ़ा दें। दोस्तों, इसका तात्पर्य यह है कि कभी-कभी आप जो है चाहे खेती हो या अदर कोई धंधा हो या भैया चाहे कोई बिजनेस हो, आप उसमें जो है मेहनत तो करते हैं, काम तो करते हैं, लेकिन भैया उसमें ठोकर लग जाती है या भैया वहाँ पर आपका भारी भरकम नुकसान हो जाता है, जिससे भैया आप थका हुआ आप अपने आप को महसूस करते हैं और भैया उस काम को आप छोड़ देते हैं। तो वहाँ पर क्या होता है कि आपका दोस्तों पूरा का पूरा लॉस होता है। अगर मित्रों आप जो है पुनः उस काम को दोबारा करते हैं और चालू करते हैं और भैया उसकी हद तक पहुंचते हैं तो पक्का है दोस्तों कि आपको सिर्फ प्रॉफिट ही होगा। नमस्कार किसान भाइयों, मैं राजेश वर्मा आपका अपने agro farming में स्वागत है। दोस्तों, हमारे वीडियो को लाइक करें और जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या भैया अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। भैया हम किसान हैं, खेती की ही बात करेंगे। दोस्तों, इस समय गेहूं, मसूर, चना और जो है सरसों, तमाम ऐसी फसलें हैं जो दोस्तों कट चुकी हैं या भैया कटने वाली हैं या भैया एकदम कटने की कगार पर हैं। और मित्रों, कटने के तुरंत बाद भैया ये खेत खाली हो जाएंगे। अगर दोस्तों ये खेत हम अपने खाली छोड़ देंगे तो वहाँ पर दोस्तों क्या होगा कि हमारा लॉस हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों इस कंपटीशन के दौर में अगर जो है हम लगातार अपने खेतों में फसलें नहीं बोएंगे और जो है उनसे अच्छा उत्पादन नहीं लेंगे, अच्छा प्रॉफिट नहीं लेंगे, तो मित्रों हम बहुत पीछे चले जाएंगे। तो भैया कुछ हम ऐसी फसलों के बारे में बात करेंगे जो भैया सरसों, मसूर, चना, गेहूं जैसे खाली हुए खेत में अगर बोई जाए तो उनसे अच्छा मुनाफा कमाया जा सकता है। तो भैया इसमें कुछ परंपरागत फसलें हैं। अगर भैया तिल की खेती आप इस समय करेंगे तो भैया आपको अच्छा प्रॉफिट होगा, क्योंकि दोस्तों आप बरसात में अगर तिल की खेती कर रहे हैं तो उस समय भैया इसमें नोमोटेट की समस्या आ जाती है और भैया कभी-कभी पूरी फसल चली जाती है। लेकिन दोस्तों अगर इस समय आप तिल की खेती कर रहे हैं तो ये भैया आपको साठ से सत्तर दिन में कट जाएगी और बहुत अच्छा फ़ायदा देगी। इसी के साथ भैया आप जो है मूंग की खेती कर सकते हैं। अगर दोस्तों मूंग की खेती कर रहे हैं तो ये भी मित्रों जो है मात्र साठ दिन में, पैंसठ दिन में कट जाती है और आपको अच्छा फ़ायदा देती है। और दोस्तों एक और ख़ास बात कि इसकी जड़ों में राइजोबियम पाया जाता है, जो दोस्तों हमारी फसलों की उर्वरा शक्ति को बढ़ाता है। अगली फसल भैया आप उड़द की कर सकते हैं। अगर दोस्तों उड़द की भी खेती कर रहे हैं तो वो भी भैया सेम इतने ही दिनों में कट जाएगी, क्योंकि मूंग और उड़द एक समान फसलें हैं। दोस्तों इसमें भी राइजोबियम पाया जाता है और जो है उसमें भी राइजोबियम पाया जाता है। और हाँ, ध्यान रहे दोस्तों कि जब आप गर्मियों में उड़द की खेती कर रहे हैं या मूंग की खेती कर रहे हैं तो भैया इसमें सफ़ेद भुनगी की समस्या आती है, तो उस समय आप जो है सफ़ेद भुनगी के लिए भैया आप दवाई डालें, जिससे आपकी फसल को कोई नुकसान ना हो। अगर मित्रों आप जो है दवाई और सही समय पर पानी और देख रेख कर रहे हैं तो उड़द और जो है मूंग दोनों भी अच्छा फ़ायदा देंगी। दोस्तों ये तो हुई परंपरागत फसलें। अब हम बात करेंगे सब्जी वर्गीय फसलों की। इसमें सर्वप्रथम दोस्तों धनिया की बुआई करें, क्योंकि मित्रों धनिया जो है गर्मियों के मौसम में जमाव नहीं लेती है, क्योंकि जितना ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ता जाएगा उतना ज़्यादा समस्या भैया जर्मिनेशन में धनिया के होती चली जाएगी। तो मित्रों तत्काल आप धनिया की बुआई कर दें और मित्रों इस समय आपकी धनिया उग भी आएगी और जब आपकी धनिया तैयार होगी तो भैया ये बहुत अच्छा प्रॉफिट देगी। मित्रों अगली फसल आप टिंडा की करें। मित्रों टिंडा का अगर सही तरीके से रखरखाव करते हैं और अच्छी तरीके से इसकी देख रेख करते हैं तो ये बहुत ही अच्छा प्रॉफिट देने वाली फसल होती है। क्योंकि मित्रों अगर आपकी फसल ख़राब हो रही है या आपकी पत्तियां उसकी पीली पड़ रही हैं तो ये बहुत जल्दी पकने लगता है। तो मित्रों क्या होता है कि इसके भाव बाज़ार में आपको नहीं मिलेंगे, इसलिए भैया इसकी आप अगर कायदे से देख रेख कर रहे हैं तो भैया ये हरा बना रहेगा और आपका टिंडा कच्चा बना रहेगा, जो भैया बाज़ार में बहुत अच्छे भाव देगा। और दोस्तों ये पचास चालीस रुपए से खाले नहीं बिकता है। दोस्तों अगली फसल आप खीरा की करें, क्योंकि भैया खीरा बाज़ार में आना चालू हो गया है और भैया ये जनवरी का बोया हुआ है। आप भैया अगर इस समय इसकी बुआई करेंगे तो जब तक आपका खीरा तैयार होकर बाज़ार पहुंचेगा तब तक भैया जनवरी और फरवरी का बोया हुआ खीरा पूरी तरह ख़त्म हो चुका होगा। और भैया अगर आप इसको बेड पर बो रहे हैं, तीन बाई तीन का बेड यानी कि छः फुट का आप बेड बना रहे हैं जिस पर दोनों तरफ से पौधे बोए जाएंगे, अगर भैया उस पर आप बो रहे हैं तो ये भी दोस्तों उत्पादन भी अच्छा देगा और उस समय जो आपको भाव मिलेंगे हो सकता है वो भैया तीस रुपये, चालीस रुपये, पैंतीस रुपये के भाव हो, जो भैया बाज़ार में बहुत अच्छे भाव माने जाते हैं। लेकिन दोस्तों ध्यान रहे, इस समय अगर आप जो है तार बांस के सहारे इसकी बुआई कर रहे हैं यानी कि सहारा विधि से, तो हो सकता है जब भैया आप मई में और जून में ज़्यादा तेज़ गर्म हवाएं चलती हैं तो उस समय हो सकता है कि आपकी फसल को नुकसान हो सकता है। तो इसलिए भैया आप जो है इसको बेड पर बोएं।
दोस्तों, हम भी खीरा 10-15 दिन में बुआई करने वाले हैं। मित्रों, अगली फसल आप करेला की लगाएं, क्योंकि दोस्तों साल के बारह महीने करेले की डिमांड रहती है, क्योंकि दोस्तों करेला एक औषधि का काम करता है। क्योंकि दोस्तों शुगर पेशेंट लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है, जो भैया करेले का निरंतर सेवन करते हैं, तो इसलिए भैया आप करेले की खेती कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप करेले की बुआई कर रहे हैं तो करेला भी बेड पर बोएं, क्योंकि दोस्तों करेले की भी फूल और जो है जो कल्ले होते हैं वो नाजुक होते हैं, तो ये भी दोस्तों अगर बेड पर बो रहे हैं तो इसमें आपको जब गर्म हवाएं चलेंगी तो आपके फूल फल पर किसी प्रकार का नुकसान नहीं होगा। और दोस्तों आपको ध्यान देना है कि हाइब्रिड में अच्छी किस्मों को ही बोएं। दोस्तों अगली फसल आप लौकी की करें। अगर मित्रों आप लौकी की खेती कर रहे हैं तो साल भर में हर टाइम बोई जाने वाली लौकी से बेहतर लौकी का उत्पादन इस टाइम बोने वाली लौकी का होगा। और भैया जब आपकी लौकी तैयार होगी तो उस समय भैया आपको भाव भी बहुत अच्छे मिलेंगे। और मित्रों लौकी का उत्पादन इतना ज़बरदस्त होता है कि अगर आपको दस रुपये का भी भाव मिला तब भी मित्रों दो ढाई लाख रुपए एक एकड़ में मिलना तय है। और भैया आप लौकी गोल वाली भी बो सकते हैं और लौकी लंबी वाली भी बो सकते हैं। लेकिन मित्रों आप ये ज़रूर ध्यान रखना कि लौकी जिस तरीके की, जिस साइज़ की लौकी का आपके क्षेत्र डिमांड हो सबसे ज़्यादा, उसी को आप बोएं। और भैया आप हाइब्रिड की अच्छी किस्मों का ही चयन करें। अगली फसल आप भैया तरोई और गिलकी कर सकते हैं। दोस्तों आप चाहे तरोई बोएं चाहे गिलकी बोएं, जब भैया आप तरोई और गिलकी इस टाइम बोएंगे, जब आपकी तरोई और गिलकी तैयार होगी तो भैया उस समय रेट आपको बहुत अच्छे मिलेंगे। और हमने देखा है भैया कि जब बरसात का टाइम चालू हो जाता है तो उस समय भैया तरोई और गिलकी पच्चीस रुपये तीस रुपये किलो के भाव मिलते हैं। मित्रों भिंडी इस समय बाज़ार में आना चालू हो गई है और इस समय भाव भैया उसके साठ रुपये सत्तर रुपये चल रहे हैं। दोस्तों इस समय आप अपने खेतों में भिंडी लगा सकते हैं, क्योंकि भिंडी अभी तो साठ सत्तर रुपये के भाव चल रहे हैं, लेकिन दोस्तों जितना टाइम बीतता जाएगा तब भिंडी के रेट गिरते चले जाएंगे। तो एक बार भैया भिंडी के रेट गिर सकते हैं, लेकिन मित्रों ये तो पक्का है कि जब आपकी भिंडी चालू होगी तो उसके भाव चढ़ना चालू हो जाएंगे। और दोस्तों जब बारिश चालू हो जाती है तो उस समय भिंडी के रेट बहुत अच्छे होते हैं। अगर दोस्तों आप भिंडी की खेती इस समय कर रहे हैं और आपके खेत में जलभराव नहीं होता है तो निश्चित है भैया आपको बहुत अच्छा फ़ायदा होगा। दोस्तों अगली फसल आप टमाटर की कर सकते हैं। टमाटर मित्रों लगातार एक साल हो गए हैं कि टमाटर के भाव बहुत अच्छे चल रहे हैं। यहाँ तक कि भैया दो तीन महीने तो ऐसे गुजरे हैं कि उस समय टमाटर दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये और तीन सौ रुपये किलो तक बिका है। यानी कि जो कैरेट चौबीस पच्चीस किलो का आता है वो भैया उसकी कीमत भैया पैंतीस सौ रुपये, चार हज़ार रुपये कैरेट तक भैया बिका है। और मित्रों ऐसा नहीं है कि इसकी रोपाई कम होती है, इसकी बुआई कम होती है। मित्रों, रोपाई और बुआई हर बार अधिक होती है, लेकिन भैया इसका शुद्ध लाभ वही पाता है जो अपनी फसल का बहुत अच्छे से देख रेख करता है, क्योंकि भैया इसमें कुछ रोग ऐसे लगते हैं, अगर आप अपनी फसल का सही तरीके से देख रेख नहीं कर रहे हैं तो भैया आपकी फसल पूरी की पूरी नष्ट हो जाती है। तो मित्रों, अगर आप अपनी टमाटर की फसल का सही तरीके से देख रेख करेंगे तो जो आप इस समय टमाटर लगाएंगे तो भैया ये निश्चित है कि आपको जो है तीस रुपये चालीस रुपये के भाव मिलेंगे, क्योंकि भैया जब आपका तैयार होगा तो वो महीना होगा जून जुलाई का, और जून जुलाई में भैया इसके तीस चालीस रुपये पचास रुपये किलो के भाव रहते हैं। मित्रों, इसका उत्पादन इतना ज़्यादा होता है कि अगर आपको बीस रुपये के ही भाव मिले तो भैया ये चार पाँच लाख रुपए बड़े आराम से एक एकड़ में दे जाता है। और दोस्तों, आप जो है इस समय हरी मिर्च की खेती कर सकते हैं। मित्रों, हरी मिर्च एक ऐसी फसल है कि ये साल के बारह महीने हर रोज़ इसकी डिमांड बनी रहती है। और दोस्तों, इसको आप किसी भी मंडी, किसी भी बाज़ार में इसको आप बेच सकते हैं। और भैया ये सात आठ महीने चलने वाली फसल है। अगर आप इस समय मिर्ची की रोपाई कर रहे हैं तो भैया निश्चित है कि आपकी अगस्त, सितंबर और अक्टूबर में भी आपकी मिर्ची टूटती रहेगी। और दोस्तों, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर में भैया इसके भाव सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये, यहाँ तक कि दो सौ रुपये किलो तक जाते हैं। हाँ भैया, ये तो मान सकते हैं कि अगला महीना जो आने वाला है उस समय इसके भाव बीस रुपये, दस रुपये किलो हों, लेकिन ये एक ऐसी फसल है कि अगले महीने में आपको जो है बीस रुपये के भाव मिले तो उसके अगले महीने में हो सकता है कि आपको अस्सी रुपये, सौ रुपये किलो के भाव मिले। दोस्तों, मिर्ची एक ऐसी फसल है जो आपको दो से तीन लाख रुपए एक एकड़ में बड़े आराम से हमेशा दे जाती है। बशर्ते भैया इसको आप लीफ कर्ल यानी कि जिसमें पत्ती सिकुड़ने या ऐठा रोग या कोढ़िया रोग जिसे कहते हैं, आप इस बीमारी से इसको बचा कर रखें। दोस्तों, अगर आप Sabji ki kheti कर रहे हैं और आप रोज़ मंडी जा रहे हैं तो आप थोड़ी एरिए में आधा बिस्वा, एक बिस्वा आप जो है पुदीना की खेती कर सकते हैं। अगर भैया आप पुदीना लगा रहे हैं तो आप जब मंडी जा रहे हैं तो आप पाँच किलो, दस किलो रोज़ाना उसी के साथ आप पुदीना लेकर बाज़ार जाएं, क्योंकि मित्रों गर्मियों में इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा रहती है। और भैया ये पेट के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। और मित्रों ये बीस रुपये, तीस रुपये, चालीस रुपये पाव में बिकती है। भैया ये अगर आप जो है एक बिस्वा, दो बिस्वा इसकी खेती कर रहे हैं तो आपको बीस हज़ार, तीस हज़ार रुपये बहुत आराम से गर्मियों के महीने में ये फसल दे जाती है। और मित्रों इसमें लागत भी बहुत कम आती है। भैया आप इस समय जैसे ही खेत खाली हो आप जो है पालक की भी खेती कर सकते हैं और मूली की भी खेती कर सकते हैं। दोस्तों मूली साल के बारह महीने इसका डिमांड रहता है, ये क्योंकि मित्रों ये सलाद में जाती है और इसकी डिमांड बहुत अच्छी रहती है। और मित्रों, जो पालक है ये आपको 25-30 दिन में पैसा देना चालू कर देती है और जो है भैया ये 40-45 दिन में ख़त्म हो जाती है। और हाँ दोस्तों, ये तो पक्का है कि गर्मियों के मौसम में 20 रुपए से खाले पालक नहीं बिकती। तो दोस्तों, हमारी दी हुई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो, आपको पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।